नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हो? मैं Rupnarayan Sharma resonance PCCP division senior Hindi faculty, और आज मैं आपको लेकर के आया हूं एक नई जानकारी के लिए, विशेष जानकारी जो कक्षा टेंथ CBSE जो कोर्स ए का पेपर पैटर्न है वो किस तरह से रहेगा। यह आपके लिए एग्जाम से पहले एक विशेष जानकारी है। तो हमने आपके लिए यहाँ पर एक Sample Paper लिया है जिसके माध्यम से हम आपको ये बता सके कि किस तरह आपका पेपर पैटर्न रहने वाला है, किस तरह पेपर आपका आएगा, किस तरह से अपन को उसको लिखना कैसे है और ऑब्जेक्टिव कितने रहेंगे, सब्जेक्टिव कितने रहेंगे। तो आज हम उसी का एक अध्ययन करते हैं। हिंदी कक्षा दसवीं कोर्स ए जिसको अ बोलते हैं, और Sample Paper किसका है, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का हमने एक Sample Paper लिया है, CBSE बोर्ड Sample Paper. तो देखते हैं अपन इसमें खंड अ जो आपको दिया हुआ है वह है वस्तुनिष्ठ प्रश्न, बहुविकल्पीय प्रश्न। तो खंड अ में प्रश्न नंबर एक किसका रहेगा कि नीचे दिए गए गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर और उस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। बच्चों कितने मार्क्स का आएगा? पांच नंबर का। कितने क्वेश्चन आएंगे? पांच। ऑब्जेक्टिव टाइप के पांच क्वेश्चन आएंगे और इस तरह से गद्यांश आपको दिया जाएगा कि सब सुखी हो, सभी स्वस्थ हो, सबका कल्याण हो, किसी का कोई दुखी न हो। ऐसी पुनीत भावनाएं भारतवर्ष में सदैव प्रभावित होती रही है। वास्तव में दया परोपकार के समान कोई दूसरा धर्म नहीं है और न पुण्य। मानव का उद्देश्य और मानव का जीवन सार्थकता इसी में है कि वह दूसरों पर दया करे, उनका कल्याण करे। उन, उसका कर्तव्य है कि वह स्वयं भी उठे और दूसरों को भी उठाए। दीनों की करुणा भरी पुकार और असहाय की याचनापूर्ण करुणा दृष्टि से उसका हृदय द्रवी द्रवीभूत हो जाए। यदि विद्या है तो वाद विवाद न करे, विद्या को अशिक्षित में वितरित करें, तभी वह सच्चे मनुष्य कहलाने के अधिकारी हो सकेंगे। आज आवश्यकता है, ध्यान देना बच्चों, कि आज आवश्यकता है इस बात की कि हम दूसरों के आंसुओं का आदर करना सीखें, दीन और असहायों की करुण पुकार सुनकर के उनके दुख दूर करें, सैकड़ों भूखे लोगों को अन्न देना, तन ढकने के लिए वस्त्र देना, भूख से तड़पते और सर्दी से ठिठुरते बालकों को संरक्षण देना, ऐसे बच्चे जो अनाथ है उन्हें गोद में उठाना, अपने पापी पेट के लिए नारी का सम्मान नीलाम न हो इसके लिए चौकस रहना, रोगी को औषधि देना, अशिक्षितों के लिए शिक्षा की व्यवस्था करना और प्यासे को पानी पिलाना, अंधे को मार्ग दिखाना, अरे भयभीत की रक्षा करना आदि कार्य दया के रूप में ही है। सबको जीने का समान अधिकार है। ईश्वर ने सबको एक सा बनाया है। शक्तिशाली का कर्तव्य निर्बलों की सहायता करना है, न कि उनको सताना। हमारे पौराणिक इतिहास में भी दयालु व्यक्तियों को ही महापुरुष माना गया है। राजा शिवी को देखिए कि बाज के आक्रमण से भयभीत कबूतर को उन्होंने अपनी गोद में बिठा लिया। बाज वहां भी आ पहुंचा और उनके सामने दो शर्तें रखी। क्या? पहली, कि आप मेरे शिकार को वापस कर दीजिए। दूसरी, नहीं तो उसके बराबर मुझे अपना मांस दे दीजिए। तब राजा शिवी ने तराजू में कबूतर के बराबर अपने शरीर का मांस दे दिया। धर्म का दूसरा रूप दया ही है। भारतवर्ष में चिरकाल से दया की भावना प्रवाहित होती चली आ रही है। यदि समाज से दया की भावना का लोप हो जाता है तो मानवता रसातल में चली जाएगी। इस तरह से अपठित गद्यांश आपसे पूछा जाना है। किस तरह से अपन प्रश्न हल करते हैं, देखिए आप कि यदि विद्या है तो वाद विवाद न करें। पंक्ति के अनुसार विद्यावान की विद्या कब सार्थक है? जो अशिक्षित है उसे शिक्षित करना, जो निर्बलों की सहायता करना, तन ढकने के लिए वस्त्र देना और स्वयं को शिक्षित करना। तो बच्चों, विद्या वाद विवाद न करे, यानी कोई भी बच्चा अशिक्षित है तो उसको शिक्षित करना, तो अपन इसमें टिक कर सकते हैं ए ऑप्शन बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं अपन कि दूसरों पर दया करने को ही मानव जीवन की सार्थकता क्यों माना गया है? बच्चों, क्योंकि दया एक भावना है, क्योंकि दया के समान कोई अन्य धर्म नहीं है, क्योंकि दयावान दीनों की पुकार सुनता है, क्योंकि दयावान हृदय द्रवित होता है, तो क्योंकि दयावान ही दया के समान कोई दूसरा अन्य धर्म नहीं है।
बिल्कुल हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं कि राजा शिवी ने कबूतर की रक्षा के लिए अपने शरीर का मांस क्यों दे दिया? क्यों दे दिया? क्योंकि वह धर्मपरायण थे, क्योंकि वे परोपकारी थे, क्योंकि वह हिंसावादी थे, क्योंकि अपने शरीर को महत्व दिया। तो इसमें गद्यांश में हमने पढ़ा कि वह परोपकारी थे, यानी परोपकारी कौन? उदार, उदारवादी थे। आगे है प्रश्न नंबर फोर्थ कि सच्चे मनुष्य दूसरों के दुख को अपना दुख मानते हैं, इस कथन के पक्ष में निम्नलिखित में से कौन सा तर्क सही है? तो बच्चों, कि भूखों को अन्न देना सच्चे मानव का लक्षण है, असहायों की करुण पुकार पर सच्चे मानव का हृदय द्रवित हो जाता है, अनाथ बच्चों को बेसहारा छोड़ना भी मानवता का ही लक्षण है। तो अनाथ बच्चों को बेसहारा छोड़ना ही मानवता के लक्षण है, ये तो बिल्कुल भी नहीं है, बाकी दोनों ठीक है, तो इसमें डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आगे चले अपन, इनको बोलते हैं तार्किक प्रश्न, पूछे जाएंगे निश्चित है। देखते हैं कथन ए और कारण आर को पढ़कर के उपयुक्त विकल्प चुनिए साहब। देखिए अब कथन ए, शक्तिशाली का कर्तव्य निर्बलों की सहायता करना है। कथन आर, मानव जीवन की सार्थकता तभी है जब वह दूसरों की करुण पुकार सुनकर के उनकी सहायता करता है। अब इसमें देखते हैं अपन, पहला कथन ए गलत है किंतु आर सही है। कथन ए गलत नहीं है भाई, सही है। तो इसको कथन ए और आर दोनों ही गलत है, ये भी गलत है। कथन ए सही है और कारण आर उसका क्या है, एक ही व्याख्या है, तो बिल्कुल हो जाएगा। कथन ए सही है किंतु कारण गलत है, नहीं, बिल्कुल सी ऑप्शन सही है। आगे चले अपन क्वेश्चन नंबर दो, उसके पांच प्रश्न हो गए। अब ये जो गद्यांश, ये काव्यांश है, ये कितने नंबर का है? पांच। कितने प्रश्न आएंगे? पांच। प्रत्येक प्रश्न कितने नंबर का होगा? एक अंक का। तो चलते हैं अपन, सर्वाधिक उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प चुनिए कि जिस राम के गुण आप गाते हैं, जिस अर्जुन पर आप मुग्ध हैं, बताओ तो दोस्तों उनके जो जो चरित्र है आपकी आस्था और विश्वास के हैं, वे राजमहलों के हैं या वनवास के हैं। मित्रों, जब स्वयं रामचंद्र राजमहलों की रेशमी जूतियां उतारकर नंगे पांव वन में पधारे थे, तभी से वह महिमामान हो गए। राजकुमार तो थे ही, अब वे भगवान हो गए। जटाधारी राम हो या वन वन भटकते पांडव, सबके गौरवशाली चरित्र किसके हैं? वन के हैं। ताड़का का वध हो या जटायु का संस्कार, केवट केवट का मिलन हो या सबरी का प्यार, भरत से मिलन का हेतु हो या लंका का सेतु हो, सब वन के ही श्रृंगार है। राम के चौदह वर्ष हो या पांडवों के तेरह वर्ष, दोनों ही महिमा की पूंजी है, वन से ही उगाई है। सोने की लंका वनवासी राम ने ही ढहाई थी, जुए की खाई में गिरे पांडवों ने दुर्योधन की जंगा तोड़ने की शक्ति अरे वनवास से ही पाई थी। बहुत अच्छा प्रसंग है। प्रश्न नंबर एक कि काव्यांश में रेशमी जूतियाँ और नंगे पांव किन स्थितियों का परिचय है? राजा और रंक का। किसका है कि राजा से रंक बने कौन? भगवान राम। क्वेश्चन नंबर दो, जुए की खाई में गिरे पांडवों ने दुर्योधन की जांग तोड़ने की शक्ति वन से ही पाई थी। पंक्ति के माध्यम से क्या शिक्षा मिलती है कि बाधाओं से लड़ते हुए ही आगे बढ़ने की। हाँ, बाधाओं से आगे बढ़ोगे जब बाधाओं से लड़ोगे। प्रश्न नंबर तीन देखो आप कि राजपाट त्याग कर वन गमन ने रिक्त स्थान दिया हुआ है। कौन? रामचंद्र भगवान बना दिया था, बिल्कुल बना दिया था। आगे चलें, क्वेश्चन नंबर फोर, ताड़का का वध हो या जटायु का संस्कार, केवट का मिलन हो या सबरी का प्यार, भरत ने भरत से मिलने का सेतु हो या लंका का सेतु हो, भरत से मिलने का हेतु हो या लंका का सेतु हो, उपयुक्त पंक्ति के माध्यम से कवि क्या कहना चाहता है? क्या कहना चाहता है? पहला, विपरीत परिस्थितियों में ही व्यक्ति की असली पहचान होती है। विपरीत परिस्थितियों में थपेड़े ही व्यक्ति को कुंदन साथ दमकते हैं। व्यक्ति हर परिस्थितियों में अपने अनुसार ढाल लेता है। व्यक्ति के लिए हर परिस्थितियाँ उज्जवल होती है। तो इसमें कौन सा, ये तो गलत है और ये भी गलत है, तो ये दोनों आ, ये विपरीत परिस्थितियों के थपेड़े ही व्यक्ति को कुंदन सा, ये भी ठीक है। तो पहला और दूसरा ये सही है इसके, ठीक है, बाकी सब गलत है। आगे चले अपन, फिफ्थ क्वेश्चन देखो आप। कथन ए, कारण पढ़कर के उपयुक्त बताइए। ए, बड़ी कठिनाइयों का सामना करके ही मनुष्य महान बनता है, पहला। दूसरा, वन प्रवास के दौरान ही रामचंद्र ने अनेक महान कार्य किए। पांडव ने भी कौरवों को जीतने की ताकत वन प्रवास के दौरान ही पाई थी। तो कौन सा रहेगा? कौन सा रहेगा? ए गलत है, ये तो सही है। ए ए का कारण गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। कथन ए सही है किंतु आर इसकी व्याख्या नहीं है, नहीं है, तो इसमें सी ऑप्शन आपका सही माना जाएगा। आगे चलें क्वेश्चन नंबर तीन, किससे संबंधित होते हैं ये? ये होते हैं व्याकरण से संबंधित। तो कितने प्रश्न?
चार कितने दिए हुए हैं? पांच। एक छोड़ना आपको होता है, चार हल करने होते हैं, एक को छोड़ दीजिए तो ये आपके लिए आसान हो जाता है। पहला देखो आप, कथन ए, सचिन ने ईश्वर का नाम लिया और खेलना शुरू किया। किससे संबंधित है ये? वाक्य भेद से संबंधित है। दूसरा देखो कथन आर, दो, सचिन ने ईश्वर का नाम लेकर खेलना शुरू किया। तो उपयुक्त ये तो संयुक्त वाक्य क्योंकि और आ रहा है, आपको पता है ये सरल वाक्य है, तो जहां पे सरल संयुक्त होगा तो ए ऑप्शन बिल्कुल हो जाएगा। आगे चले अपन, सेकंड नंबर का क्वेश्चन देखो, जो ईमानदार है सम्मान का सच्चा अधिकारी है, ईमानदार सच्चे सम्मान का अधिकारी है, तो इसमें क्या क्या आएगा? क्या क्या आएगा? जो ईमानदार है वह, और इसमें क्या आएगा? ईमानदार ही, तो कहां पे आया है? ए, ए ऑप्शन इसका सही जाएगा बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर तीन, जैसे ही वर्षा शुरू हुई बिजली चली गई। उपयुक्त वाक्य में मिश्र वाक्य बनाने के लिए उचित योजक चिन्ह लगाइए। तो कौन सा लगेगा? जैसे ही, तो यहाँ पे किस क्या लगेगा? वैसे ही, वैसे ही, तो ए ऑप्शन इसका सही, एकदम सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, निम्नलिखित वाक्यों में संज्ञा आश्रित उपवाक्य पहचान कर नीचे दिए गए विकल्पों में से सर्वाधिक विकल्प उत्तर वाला विकल्प चुनिए। बिल्कुल देखिए, पहला, उसने कहा कि वह आज नहीं जाएगा। दूसरा, उस लड़के को बुलाओ जो खड़ा हुआ है। तीसरा, यदि परिश्रम करोगे तो अवश्य सफल होगे। चौथा, किसी ने सच कहा है कि ईमानदारी से करने से ईमानदारी से काम करने से सभी काम सफल होते हैं। तो इसमें कौन सा है? पहला और चौथा सही है, ये दोनों गलत है। पहला और दूसरा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे चले अपन क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, वाक्य विचार का। इस, इस टाइप के भी आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे, कॉलम वाले क्वेश्चन। देखिए आप पहचान करना है। कॉलम ए को दो के साथ सुमेलित कीजिए। मूर्तिकार ने सुना और जवाब दिया, तो ये तो सही कौन सा है? तीन। जब तुम जाओगे तभी पास होगे, एक। वह खाना खाते ही सरल वाक्य, तो कौन सा है? ए ऑप्शन इसमें सही आंसर है। आगे चले बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर्थ जो होता है वाच्य के लिए होता है, जो आपके सिलेबस के लिए सबसे वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बिल्कुल देखिए, पहला, उससे रोया नहीं जाता। दूसरा, वह सेब खाता है। कथन ए भाववाच्य है क्योंकि इसमें कर्तवाच्य है क्योंकि इसमें, तो इसमें कौन सा है? भाव की प्रधानता है और सकर्मक है, इसलिए कौन सा वाच्य है? भाववाच्य है। बात समझ में आ गई।
क्वेश्चन नंबर टू देख लीजिए। कर्मवाच्य की पहचान नहीं है। कर्मवाच्य कर्ता के साथ से के द्वारा आता है, ये तो बिल्कुल पहचान है, आता है। केवल सकर्मक क्रिया का प्रयोग होता है, बिल्कुल होता है। क्रिया का लिंग, वचन, कारक कर्म के अनुसार होता है होता है, केवल अकर्मक नहीं अकर्मक नहीं होता है भाई, ये ध्यान रखना आप। क्वेश्चन नंबर थर्ड, तो देखिए कि भारत ने आज उपग्रह छोड़ा, भारत के द्वारा उपग्रह छोड़ा गया। उपयुक्त का वाक्यों के आधार पर सही विकल्प पहचानिए। तो कर्मवाच्य का उदाहरण है, भाववाच्य का उदाहरण है और कृतवाच्य का उदाहरण है और भाववाच्य का उदाहरण है। तो ये कृतवाच्य का उदाहरण है, बिल्कुल समझ में आया। आगे चले अपन क्वेश्चन नंबर फोर्थ कि मैं अब चला नहीं, मैं अब चल नहीं सकता, कौन सा है, कौन सा है? मुझसे अब चला नहीं जाता, तो ये तो कृतवाच्य और भाव ये नीचे वाला भाववाच्य, तो बी ऑप्शन हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखो, रमा धीरे बोलती है, कृतवाच्य का उदाहरण है, कारण बताओ। तो कर्ता प्रधान है तथा क्रिया का लिंग वचन कर्ता के अनुसार है। कर्म प्रधान है तो गलत है, भाव प्रधान है ये भी गलत है, तो ए ऑप्शन इसका सही माना जाएगा। आगे चलें, फिफ्थ पद परिचय। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ किसके लिए है? पद परिचय के लिए। तो देखते हैं अपन, एक पांच में से चार, कितने नंबर का है? चार। कितने क्वेश्चन है? पांच। कितने हल करने हैं? चार। इनको भी आपको विशेष ध्यान देना है। वह भाव कवि है, गुणवाचक विशेषण, पुल्लिंग, एक वचन, उपयुक्त पद परिचय किस पद का है? तो इसमें बच्चों भावुक बिल्कुल हो जाएगा। आगे चलें, आगे है द्वार पर कोई, रेखांकित नहीं दिया, नहीं दिया हुआ है, रेखांकित कर लेते हैं। कोई का रेखांकित करते हुए पद परिचय बताना है। कोई यानी अनिश्चित है, बिल्कुल बी ऑप्शन हो जाएगा। आगे चले अपन, थर्ड, रमेश यहां रहता है, यहां, तो यहां क्या है? स्थानवाचक है, बिल्कुल बिल्कुल समझ में आ रहा है ना आपको, बिल्कुल बहुत अच्छा पढ़ रहे हो आप। फोर्थ है, वे घर पहुंच चुके हैं, तो इसमें कौन सा है बच्चों? वे कौन है? गुणवाचक नहीं है, पुरुषवाचक तो है, पुल्लिंग एक बहुवचन, बिल्कुल डी ऑप्शन, डी ऑप्शन इसमें हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिए, वह आज विद्यालय नहीं गया, क्या आएगा? क्योंकि वह बीमार था इसलिए विद्यालय नहीं गया। आगे चले, क्वेश्चन नंबर सिक्स जो किसके लिए है, किसके लिए जाना जाता है? अलंकार योजना के लिए जाना जाता है। तो देखिए, निर्देशानुसार अलंकार पर आधारित पाँच प्रश्नों में से कितने करना है? चार। एक प्रश्न कितने नंबर का है? एक। कितने प्रश्न करोगे? चार। तो चार अंक के हो गए। पहला, स्तंभ और स्तंभ के सही मिलान का विकल्प कीजिए। तो देखिए बच्चों, पहला, बाण नहीं पहुँचे शरीर तक, शत्रु गिरे पहले ही भू पर। बाण तो पहुँचे ही नहीं, शत्रु गिर गए। तो कौन सा है? अतिशयोक्ति। मेघ आए बड़े बंठन के संवर के, ये भी हो जाएगा। फूले का सकल मही जनु, जनु जहाँ पर आता है, पढ़ा है पने उत्प्रेक्षा में कि जहाँ पे जनु जनु जान हो मनु मानो मानो आता है, वहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो इसमें डी ऑप्शन आपके सही माना जाएगा। आगे है सेकंड, दे रहा हो कोकिल सानंद सुमन का ज्यो मधुमय संदेश। तो यहाँ पर मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया, ज्यो जहाँ पर है वहाँ पर भी उत्प्रेक्षा अलंकार। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सही कथन चुनिए। प्राकृतिक वस्तुओं का मनोचित व्यवहार करते हुए देखने पर मानवीकरण अलंकार होता है। हाँ, उपमेय का उपमान का अंग मानने पर उत्प्रेक्षा अंग नहीं माना जाता, संभावनाएँ व्यक्त की जाती है, कल्पनाएँ व्यक्त की जाती है। एक शब्द का अनेक बार अर्थों में प्रयोग होने पर श्लेष नहीं। शब्द एक होता है, अर्थ अनेक होते हैं, तो श्लेष अलंकार। तो एक ही शब्द के अनेक अर्थ चिपके हुए होते हैं तब होता है। नेक्स्ट, किसी भी बात को सरलता से कहने के लिए अतिशयोक्ति नहीं, तो इसमें ए ऑप्शन सही माना जाएगा। आगे चले अपन, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ दे, फोर्थ देखते हैं अपन कि अरुण भय कोमल चरण भुवि चलबे को मानु। दूसरा है राणा प्रताप के घोड़े से पड़ गया हवा का पाला था। तीसरा है रात कली एक ख्वाब में आई और गले का हार हुई। हाँ, तो कौन सा है? पहले में कौन सा है? उत्प्रेक्षा। उत्प्रेक्षा क्यों है? मानु शब्द के लिए। दूसरा में राणा प्रताप के घोड़े से पड़ गया हवा का पाला था। अरे हवा थोड़ी है, घोड़ा है ना, तो अतिशयोक्ति है, तो इसको अतिशयोक्ति मान सकते हैं अपन, अतिशयोक्ति।
और तीसरा, रात कली मेरे ख्वाब में आई बने गले का हार बने, श्लेष अलंकार, तो डी ऑप्शन इसमें हो जाएगा। आगे चले बच्चों, फिफ्थ, कथन ए प्र, प्रति के यो, प्रकृति है बच्चों, ये ध्यान रखना, प्रकृति के यौवन का श्रृंगार करेंगे कभी न बासी फूल। दूसरा, प्रकृति के को नवयुवती के रूप में दिखाने का कारण ही यहाँ मानवीकरण अलंकार है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन, कथन ए, कारण आर दोनों सही है, बिल्कुल है। आगे चले अपन, अब अपने क्वेश्चन नंबर सेवंथ, व्याकरण वाला टॉपिक खत्म। अब आपकी पाठ्य पुस्तिका जिसका नाम क्या है, क्षितिज, उससे पूछे जाने वाले प्रश्न। तो सबसे पहले आपको गद्यांश, गद्यांश आपको दिया जाएगा जिसमें पांच क्वेश्चन होंगे और प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का होगा। तो देखते हैं अपन, निम्नलिखित में से पठित गद्यांश के आधार पर बहुविकल्पीय प्रश्नों में से सर्वाधिक उपयुक्त चुनिए। तो देखें बच्चों कि पंद्रह दिन बाद फिर कस्बे से गुजरे, किसका है ये? नेताजी का चश्मा। कस्बे में घुसने से पहले ही ख्याल आया कि कस्बे की हृदय स्थली में सुभाष की प्रतिमा अवश्य ही प्रतिष्ठापित होगी, लेकिन सुभाष की आंखों पर चश्मा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि मास्टर बनाना भूल गया और कैप्टन मर गया। सोचा कि आज वहां नहीं रुकेंगे, पान भी नहीं खाएंगे, मूर्ति की तरफ देखेंगे भी नहीं, सीधे निकल जाएंगे। ड्राइवर से कह दिया कि चौराहे पर रुकना नहीं, आज बहुत काम है, पान आगे ही खा लेंगे। लेकिन आदत से मजबूर आंखें चौराहे की ओर मूर्ति की तरफ उठ गई। कुछ ऐसा देखा कि चीखे रोको, जीप स्पीड में थी। ड्राइवर ने जोर से ब्रेक मारे। रास्ते चलते लोग देखने लगे। जीप रुकते न रुकते हालदार साहब जीप से कूद करके तेज तेज कदमों से मूर्ति की तरफ लपके और उसके ठीक सामने जाकर के अटेंशन हो गए। मूर्ति की आंखों पर सरकंडे का बना छोटा सा चश्मा रखा हुआ था, जैसा बच्चे बना लेते हैं। हालदार साहब भावुक थे। इतनी सी बात पर उनकी आंखें भर आई। क्वेश्चन नंबर एक, हालदार साहब किस आदत से मजबूर थे? चौराहे पर मूर्ति को देखना, बिल्कुल हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो, हालदार साहब भावुक थे क्योंकि पान की, पान वाले की मृत्यु हो चुकी थी, नहीं हुई थी, कैप्टन की मृत्यु हो चुकी थी, इसके लिए भी मूर्ति की आंखों पर कोई चश्मा नहीं था, मूर्ति की आंखों पर सरकंडे का चश्मा था। तो इसमें डी ऑप्शन सही होगा भाई। कौन सा वाला? डी ऑप्शन, सरकंडे के चश्मे को देख करके भावुक हुए थे वो। आगे है गद्यांश के अनुसार हालदार साहब की मूर्ति के सामने अटेंशन में खड़ा होना उस, उनकी नेताजी के प्रति सम्मान बिल्कुल हो जाएगा। आगे चलें अपन, क्वेश्चन नंबर फोर्थ, हालदार साहब की आंखें नम क्यों हो गई थी साहब? कि भावी पीढ़ी देशभक्ति की भावना से ओतप्रोत है। नेताजी एक सच्चे देशभक्त थे, कैप्टन देशभक्त था, पान वाला हाँ का देशभक्त का मजाक उड़ा रहा था, तो भावी पीढ़ी देशभक्ति की भावना से ओतप्रोत है। आगे चले अपन, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, कथन ए, मूर्ति की आंखों पर चश्मा नहीं था क्योंकि मूर्तिकार बनाना भूल गया। कथन दो, सरकंडे का चश्मा कस्बे के बच्चे का प्रयास था। तीन, कैप्टन ने मूर्ति को चश्मा नहीं पहनाया था। तो इसमें तो साफ साफ है कि दो सही है, ये गलत है, तो इसमें सी ऑप्शन सही जाएगा। आगे चले अपन, क्वेश्चन नंबर एट्थ। अब देखिए एट्थ में क्षितिज से आपकी गद्य से आधारित, गद्य भाग से आधारित दो प्रश्न दिए जाएंगे और दोनों ही आपको हल करना है, ऑब्जेक्टिव। देखिए आप, इन सबके ऊपर में तो मुग्ध था, उनके मुग्ध गान पर जो सदा सर्वदा ही सुनने को मिलता है, कबीर के सीधे साधे पद जो उनके कंठ से निकल कर के सजीव हो उठते हैं। सबसे पहले तो आपको यह याद होना चाहिए कि किससे लिया गया है। तो बच्चों, बाल गोविंद भगत से। उपयुक्त कथन के आधार पर भगत जी की कौन सी दृष्टिगत होती है? आ, मधुर गायन, सीधे साधे पद, लेखक का सजीव होना, तो मधुर गायन की ओर। आगे चले अपन, क्वेश्चन नंबर सेकंड, कथन ए, एक, मनु भंडारी के पिता स्वभाव से सख्य स्वभाव का हो गए थे, बिल्कुल हो गए थे। मनु भंडारी के दब्बू स्वभाव का कारण उनके पिता ही थे। एक कहानी यह भी पाठ के आधार पर बिल्कुल। तो इसमें क्या है, कथन ए और दो गलत है, नहीं एक तो सही है, एक गलत है, गलत ये वाला मनु भंडारी के पिता स्वभाव से नहीं है तो सही है भाई। कथन एक सही है और कथन उसकी व्याख्या है, नहीं नहीं नहीं, तो डी ऑप्शन इसका सही माना जाएगा। आगे चलें अपन, क्वेश्चन नंबर नाइन देख लीजिए। जिस तरह से गद्यांश था उसी तरह से काव्यांश है। आपके क्षितिज कौन सा काव्यखंड का, कि बादल गरजो विकल विकल उन्मन ते उन्मन, विश्व के निधाग से सकल जन, आए अज्ञात दिशा से अनंत घन, तप्त धरा जल से फिर शीतल कर दो, बादल गरजो। कितने प्रश्न पूछे जाएंगे? पांच। प्रश्न नंबर एक, काव्यांश में बादलों को विकल कहा है। विकल शब्द का मतलब क्या होता है? बेचैन कह सकते हैं अपन।
बेचैन, व्याकुल, व्याकुल भी कह सकते हैं। दूसरा, गर्मी से लोग कैसे हो गए? अनमने। उन्मन, उन्मन यानी होता है अनमना, अनमना। आगे है क्वेश्चन नंबर तीन, कथन एक, गर्मी के कारण धरतीवासी परेशान थे। दूसरा, बादल बरसकर लोगों को के दुख हर लेता है। इसमें दोनों ही सही है, बिल्कुल दोनों सही है इसमें। आगे चले अपन, क्वेश्चन नंबर फोर्थ, कवि बादलों के स्वर में गरजने के लिए कह रहा है, गरजने के लिए कह रहा है। कवि बादलों से स्वर में गरजने के लिए कह रहा है। मधुरता, शीतलता, विनम्रता, शक्तिशाली, क्योंकि गरजना शक्तिशाली का प्रतीक है ये, ध्यान रखना। फिफ्थ, निम्नलिखित में से एक बादलों की विशेषता नहीं है। वे अज्ञात दिशा से आए हैं, वे अपने जल से धरती को शीतल कर देंगे, वे अनंत ईश्वर की कृति है, वे तृप्त है। बादल तृप्त क्यों रहेंगे? वो तो तृप्त तो को दूर करेंगे। आगे चलें, क्वेश्चन नंबर टेन। दो प्रश्न आपके जैसे उसमें गद्य से पूछे गए तैसे पद्य से भी पूछे जाएंगे कि तुम्हारी यह दंतरुत मुस्कान मृतक में भी डाल देगी जान, धूली दूसर तुम्हारे गात छोड़कर तालाब मेरी झोंपड़ी में खिल रहे हैं जलजात। बच्चों, शिशु का मुस्कान दंतुरित है, बिल्कुल है। शिशु की मुस्कान मृतक प्राणी में भी जीवन का संचार करती है। कवि की झोंपड़ी में ता, झोंपड़ी में तालाब है, तालाब थोड़ी है, कमल है ना। यह दंतुरित मुस्कान के आधार पर कौन सा कथन सही है? हाँ, एक और दो सही है, तीसरा गलत है। सेकंड क्वेश्चन, एक के नहीं दो के नहीं, लाख लाख कोटि कोटि हाथों के स्पर्श की गरिमा है फसल, किसानों के परिश्रम का फल क्या है? ये प्रयास, उनके प्रयास का फल है फसल। खंड ख और खंड ख में वर्णनात्मक प्रश्नों पे चलते हैं कि किस तरह से बच्चे लिखते हैं, कैसे कैसे प्रश्न उनसे पूछे जा सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन पे चलेंगे अपन। क्वेश्चन है कि गद्य पाठों के आधार पर कौन सी बुक का, आपके जो क्षितिज बुक है उसके आधार पर निम्नलिखित चार प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर लगभग 25 से 30 शब्दों में दीजिए। अब कितने चार दिए जाएंगे, जिसमें से कितने करने आपको? तीन। एक दो अंक का है, तीन करोगे तो छह अंक मिलेंगे। अब क्वेश्चन देखो आप, प्रश्न नंबर एक, बाल गोविंद भगत की पुत्र वधु उन्हें अकेली क्यों नहीं छोड़ना चाहती थी?
लिखने की शैली देखो आप किस तरह से लिखना होता है। बाल गोविंद भगत की पुत्र वधु उन्हें अकेली नहीं छोड़ना चाहती थी, क्योंकि वह जानती थी कि वे किसी के सामने कभी भी हाथ नहीं फैलाते। उन्हें चिंता थी कि उसके जाने के बाद कौन उसकी देखभाल करेगा, कौन उन्हें खाना देगा और कौन बीमारी में उनकी सेवा करेगा। बिल्कुल आगे चलें अपन। सेकंड नंबर है कि लखनवी अंदाज पाठ में नवाब साहब के माध्यम से नवाबी परंपरा पर व्यंग्य कीजिए, स्पष्ट करें। उत्तर देखिए आप, लखनवी अंदाज पाठ के द्वारा लेखक ने पतनशील सामंती वर्ग पर व्यंग्य किया है कि किस तरह से राजा महाराजाओं का पतन हुआ है, खत्म हुए हैं। ऐसे लोगों के लिए जीवन की वास्तविकता से दूर रहकर कृत्रिमता, बनावटीपन को अपनाना बड़े ही गर्व की बात होती है। वास्तव में यह अनुचित है। खीरे की सुगंध मात्र से तृप्ति होना क्या है? ये दिखावा ही है। इससे उनका सामंती होना नहीं, बल्कि पतनशीलता की ओर अग्रसर होना झलकता है। प्रश्न नंबर तीन पे चलें अपन कि हालदार साहब को पान वाले की कौन सी बात अच्छी नहीं लगी और क्यों? आंसर देखेंगे। हालदार साहब को पान वाले के द्वारा चश्मे वाले का मजाक उड़ाया उड़ाना अच्छा नहीं लगा। क्यों? क्योंकि चश्मे वाला आ, वाला सम्मान का पात्र था। उसके मन में देशभक्ति के प्रति आदर और सम्मान का भाव था और इसी कारण वह नेताजी की मूर्ति पर चश्मा लगा देता था। शारीरिक रूप से अक्षम होते हुए भी वह देशभक्ति की भावना से ओतप्रोत था, जबकि पान वाला सक्षम होते हुए भी इससे वंचित था। आगे चलें। प्रश्न नंबर चार, वर्तमान समाज को संस्कृत शब्द सही करना है इसका। संस्कृत कहा जा सकता है या सभ्य, तर्क सहित। तो सबसे पहले तो संस्कृति वाले से लिया है, ये आपको ध्यान होना चाहिए कि वर्तमान समाज को सभ्य कहा जा सकता है, संस्कृत नहीं, क्योंकि संस्कृत तो आपने पढ़ा है ना, जिसने सर्वप्रथम उस चीज का प्रयोग किया है वो संस्कृत है और उसको आगे बढ़ाया, सभ्य है। तो क्योंकि हमारे समाज में जो भी उन्नति हुई या हो रही है वह सब हमारे पूर्वजों के द्वारा किए हुए आविष्कार और अनुसंधान के कारण ही संभव हुई है। प्राचीन काल में आग या सुई के धागों की खोज या गुरुत्वाकर्षण के नियमों का ज्ञान आदि सब आविष्कार का ही परिणाम है। उसी के कारण आज हम नई नई चीजें बना पाए हैं और लगातार उन्नति की ओर अग्रसर हो रहे हैं। अतः सभ्य और संस्कृत सभ्य हैं, संस्कृत नहीं है हम। बच्चों, प्रश्न नंबर बारह, ये भी चार में से तीन पूछे जाएंगे आपसे। निर्धारित कविता, अब इसमें कौन सा स्थिति में जो आपकी कविताएं हैं उनसे संबंधित है। चार प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर लगभग पच्चीस से तीस शब्दों में दीजिए और अंक भार आपके सामने है ही सही। इसमें देखना क्या है कि उतना ही लिखें जितना हमसे पूछा गया है, जितना वेटेज हमारे पास है। क्वेश्चन नंबर एक, उत्साह कविता में कौन विकल उन्मन थे और क्यों? देखिए आप आंसर देखेंगे अपन इसका। उत्साह कविता में अधिक गर्मी से धरती तप्त थी, यहाँ के लोग गर्मी से विकल और अनमने थे, क्योंकि यहाँ पर वर्षा नहीं हुई थी, उनका किसी काम में मन नहीं लग रहा था। वे शीतलता चाहते थे। ताप व गर्मी के कारण तप्त प्यासे जनमानस को बादलों का ही सहारा था। बिल्कुल हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे बढ़ते हैं अपन। क्वेश्चन सेकंड, जयशंकर प्रसाद के जीवन के कौन से अनुभव उन्हें आत्मकथा लिखने से रोक रहे हैं? आंसर देखेंगे अपन। जयशंकर प्रसाद का मानना है कि अपने जीवन में उन्होंने कोई भी ऐसा महान कार्य नहीं किया जिसके बारे में वे पढ़कर उनसे प्रेरणा ले सके। अपने जीवन में घटित छल कपट से भरे हुए व्यवहार के बारे में वे किसी को भी बताना नहीं चाहते थे। उन्हें लगता है कि उनके खाली जीवन को पढ़कर लोग उनकी हंसी उड़ाएंगे। उनके जीवन के ये अनुभव ही उन्हें आत्मविश्वास लिखने से रोके रोक रहे हैं। आगे चले बच्चों, क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे अपन। गोपियों द्वारा उद्धव को भाग्यवान कहने में क्या व्यंग्य निहित है? व्यंग्य जब भी आता है तो हम इसको कहते हैं उल्टी बात। तो भाग्यवान नहीं है, दुर्भाग्यवान है। हाँ, गोपियों के अनुसार श्री कृष्ण के समीप रहकर भी प्रेम के महत्व को न समझना उद्धव का दुर्भाग्य है। बिल्कुल विपरीत दिशा में होता है वो। परंतु वे अपने यहाँ पर आए हुए अतिथि का सम्मानवश उसे कटु वचन नहीं कहती और व्यंग्य पूर्वक वे उसे उल्हाना देती है। इस प्रकार भाग्यवान कहकर के वे उद्धव को अप्रत्यक्ष रूप से भाग्यहीन कह रही है। गोपियों द्वारा उद्धव को भाग्यहीन कहने में यही व्यंग्य निहित है। आगे चले अपन।
फोर्थ, कवि नागार्जुन ने छोटे बच्चों की मुस्कान को देख करके क्या कल्पना की? बिल्कुल अच्छा प्रश्न है। कवि ने छोटे बच्चों की मुस्कान को देखकर के कल, देखकर कल्पना की है कि उसकी मुस्कान मृतक प्राणी में भी जीवन का संचार कर देती है। उसे देखकर पाषाण हृदय वाला व्यक्ति भी कठोरता का त्याग कर जल के समान कोमल और निर्मल बना बन जाता है। आगे चले बच्चों, अब तेरह, प्रश्न नंबर तेरह देख अपन। इसमें है पूरक पाठ्य पुस्तिका कौन सी? कृतिका के पाठों के आधारित निम्नलिखित तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए सब। लेकिन कितने शब्दों में होना चाहिए? पचास से साठ शब्दों में। अब दो का देना है, यहाँ पर वेटेज कितना है? चार अंक दो प्रश्न के लिए। चले प्रश्न नंबर एक, जापान में अज्ञेय ने एक जले हुए पत्थर पर एक उजली छाया देख करके क्या सोचा? आंसर देखते अपन। लेखक सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन जापान यात्रा के समय हिरोशिमा भी गए थे साहब, जहाँ पर विश्व युद्ध के अणुबम बरसाए गए थे। लेखक ने वहाँ के लोगों की त्रासदी को देखा, उसे अनुभव भी हुआ कि लोग रेडियम पदार्थ से किस प्रकार प्रभावित थे, पर अनुभव पर्याप्त नहीं होता। अनुभूति कहीं गहरी संवेदना होती है जो कल्पना के सहारे सत्य का भोग लेती है। तब लेखक ने अनुमान लगाया क्या कि विस्फोट के समय कोई आदमी वहाँ खड़ा होगा और विस्फोट में बिखरे हुए रेडियम रेडियोधर्मी पदार्थ की किरणों से उसने रुद्ध किया होगा, की गई होगी, जिन्होंने आगे बढ़ करके पत्थर को झुलसा दिया गया होगा, आदमी को भाप बना करके उड़ा दिया गया होगा। बिल्कुल हो जाएगा। प्रश्न नंबर कौन सा? सेकंड, साना साना हाथ जोड़ी से लिया गया है कि गंगटोक को मेहनत का बादशाहों का शहर क्यों कहा गया? आंसर देखेंगे आप। आंसर देखने का मतलब यही है कि किस तरह से लिखे जाते हैं कि गंगटोक को एक सा पर्वतीय प्रदेश है जहाँ मेहनत कश लोगों ने अपनी मेहनत से अधिक सुंदर और सुरम्य बना दिया है। वहां के निवासी बहुत ही परिश्रम करते हैं। पुरुषों और महिलाओं को साथ साथ वहां के बच्चे भी मेहनती हैं। विद्यालय से आकर वे अपनी माँ के साथ काम करते हैं, इसलिए गंगटोक को मेहनत कश बादशाहों का शहर कहा जाता है। बच्चों, प्रश्न नंबर तीन, बच्चों द्वारा की गई कौन सी शरारतें कहां से लिया है?
पहले तो आपको ध्यान होना चाहिए कहां से लिया गया है। माता का आंचल, उन्हें महंगी पड़ती है, माता का आंचल पाठ के आधार पर लिखिए। देखो आप उत्तर देखिए, एक दिन वर्षा के बाद भोलानाथ और उसके सभी साथी खेतों में खेलने के लिए चले गए। वहां उन्होंने चूहों को बिल में पानी उलीचना शुरू कर दिया। चूहों में पानी के डर से बाहर आते ही देखकर वे सब बड़े ही खुश हो रहे थे। अचानक एक बिल में से चूहे के स्थान पर क्या निकल आया बच्चों? सांप निकल आया। उसे देखकर के सभी डर जाते हैं और वहां से सर पर पैर रख कर के भागने लगते हैं। भागते भागते कोई कांटेदार झाड़ियों में गिर रहा था तो किसी के सर पर चोट लगी है, पर वे तो बस बेतहाशा भागने में लगे हुए हैं। सबने घर पहुंचकर ही चैन की सांस ली। बिल्कुल हो जाएगा। आगे चलें बच्चों, बेरोजगारी पे तीन विषय आपको दिए जाएंगे, छह अंक का प्रश्न रहेगा। और बेरोजगारी पर आपको जैसे बेरोजगारी क्या तीन में से किसी एक विषय का चुनाव आपको करना है और उस पर लिखना है। जैसे हम इसको एक विषय ले लेते हैं, बेरोजगारी कैसे लिखते हैं, ये विचारणीय बिंदु आपको दिए जाएंगे। प्रस्तावना, बेरोजगारी का अर्थ, बेरोजगारी का कारण, दूर करने के उपाय। तो हम चलते हैं, देखते हैं बेरोजगारी। बेरोजगारी का शाब्दिक अर्थ होता है रोजगार न मिलना। जब कोई व्यक्ति अपनी क्षमता अनुसार कार्य न मिलने पर कम वेतन में अपनी क्षमताओं से अलग कार्य करने को तैयार हो जाता हो तो उसे तब कार्य नहीं मिले तो उसको बेरोजगारी कहलाती है। बिल्कुल होती। बेरोजगारी समय के लिए एक बहुत बड़े अभिशाप के समान है जिसे आसानी से दूर नहीं किया जा सकता। इसके कारण समाज में अपराध प्रवृत्तियों को बढ़ावा मिलता है। आजीविका उपार्जन हेतु लोग अनैतिक कृत्य करने से पीछे नहीं हटते, इससे समाज में अशांति फैलती है। बेरोजगारी का प्रमुख कारण है जनसंख्या वृद्धि। जिस हिसाब से जनसंख्या बढ़ रही है उस हिसाब से संसाधनों में वृद्धि नहीं हो रही है। लोगों को पर्याप्त रोजगार उपलब्ध नहीं हो पा रहा है। हमारी शिक्षा प्रणाली भी इसके लिए जिम्मेदार है, क्योंकि इसमें व्यवहारिक ज्ञान की अपेक्षा सैद्धांतिक ज्ञान पर अधिक बल दिया गया है, जिसके कारण व्यक्ति किताबी कीड़ा बनकर रह गया है। प्रशिक्षण के अभाव में व्यक्ति को उचित काम न, नहीं मिल पाता। इसके अतिरिक्त मशीनीकरण, आर्थिक मंदी भी बेरोजगारी में वृद्धि के प्रमुख कारण रही है। बेरोजगारी को दूर करने के लिए सबसे पहले जनसंख्या पर नियंत्रण करना होगा और इसके लिए लोगों को जागरूकता जागरूक करना होगा। लघु उद्योगों का विकास करके भी इस समस्या से काफी हद तक निजात पा सकते हैं। युवकों को प्रशिक्षित किया जाए और उन्हें रोजगार के अवसर प्रदान किए जाए। बिल्कुल ये दूसरा है। बिल्कुल देखिए किस तरह से लिखते हैं अपन।
ये दहेज प्रथा के बारे में दिया गया है। आगे चलें, अब क्वेश्चन नंबर 15 पे चलें अपन। पत्र दो पूछे जाएंगे आपसे, किसी एक पर लगभग 100 शब्दों में पत्र लिखना है और इसका वेटेज अंक भार कितना है, 5। तो देखिए पहला देखें अपन, चरित्र प्रमाण है पत्र हेतु प्रधानाचार्य को एक पत्र लिखिए। हाँ, कैरेक्टर सर्टिफिकेट किस तरह से लिखते हैं देखिए आप। प्रधानाचार्य महोदय ख ख ग विद्यालय शास्त्री नगर नई दिल्ली और चरित्र प्रमाण पत्र लेने हेतु प्रार्थना पत्र। हाँ, फिर आगे क्या लिखते हैं अपन, महोदय नम्र निवेदन है कि मैंने इस वर्ष आपके विद्यालय की 10वीं की परीक्षा उत्तीर्ण की है। मेरे पिताजी का स्थानांतरण अजमेर शहर में हो गया है। मेरा पूरा परिवार वहीं जा रहा है। वहां 11वीं कक्षा में प्रवेश लेने के लिए मुझे चरित्र प्रमाण पत्र की आवश्यकता है। आगे चलें, दूसरा है अपने ही क्षेत्र के विद्युत अधिकारी को अपने मोहल्ले में बिजली से परेशानी से अवगत कराते हुए प्रार्थना पत्र। बिल्कुल, तो बी ए महेश जोधपुर दिनांक लिखा दिया यहाँ पर, विद्युत अधिकारी महोदय महेश, ये आ जाएगा बिजली की समस्या से अवगत कराने हेतु। हाँ महोदय, मैं आपके विद्यालय क्षेत्र में आपके क्षेत्र का निवासी हूँ। इस पत्र के माध्यम से मैं आपका ध्यान अपने क्षेत्र में होने वाली बिजली की अनियमितता की ओर ध्यान दिलाना चाहता हूँ। हमारे यहाँ बिजली के कई कई घंटे गायब रहती है, इसलिए रात में अधिकतर लोगों को अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। गर्मी के बढ़ते कारण और भी खराब हो जाता है, हो रहे हैं। इसका सबसे बुरा असर विद्यार्थियों की पढ़ाई पर पड़ रहा है और मरीजों को तकलीफ बढ़ रही है। आशा है कि आप इस उचित कदम उठाएंगे। धन्यवाद भवदीय। तो इस तरह से पत्र अपन बना सकते हैं। समृद्ध कहा जाएगा, क्यों कहा जाएगा देखो आप, समृद्ध तैयार किए। सेवा में प्रबंधक महोदय, बिजली विभाग जयपुर, बिजली विभाग जयपुर, विषय इंजीनियर के पद के लिए आवेदन। तो महोदय दिनांक 3 जनवरी से नव भारत टाइम्स के प्रकाशित विज्ञापन के माध्यम से ज्ञात हुआ है कि आपके बिजली विभाग में इंजीनियर का पद रिक्त है। इस पद हेतु मैं अपना आवेदन प्रस्तुत कर रहा हूं। इस पद के सभी योग्यताएं को पूरा करता हूं। मेरा संक्षिप्त विवरण इस प्रकार है। श्रीमान से निवेदन है कि मुझे उचित पद पर नियुक्त करने की कृपा करें। धन्यवाद। सौम्य कुमार, बड़ा बाजार, कुरुक्षेत्र। और दिनांक, उसके बाद शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर दी गई है।
कि क्रमशः कक्षा कौन से में, कौन से ईयर पास की, कौन से बोर्ड से की और विषय उत्तीर्ण कौन कितनी परसेंटेज अपन ने बनाई, बिल्कुल हो जाएगा। इधर से अन्य योग्यता अनुभव क्या है, देखो कंप्यूटर में एक साल, हिंदी अंग्रेजी भाषा का ज्ञान, उपलब्धियां, विद्यालय में लेखन प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार प्राप्त किया, राष्ट्रीय स्तर पर निबंध प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार और रुचि, हिंदी लेखन की विशेषताएं, हस्ताक्षर सौम्य कुमार। हाँ, अब सेकंड वाला देखते हैं अपन। आपके विद्यालय में पर्यावरण सुरक्षा सप्ताह मनाया जा रहा है साहब। इस अवसर पर पर्यावरण मंत्री को आमंत्रित करने हेतु लगभग 80 शब्दों में ईमेल लेखन कीजिए। देखिए बच्चों, आपके विद्यालय में पर्यावरण सुरक्षा सप्ताह मनाया जा रहा है, इस विषय पर आमंत्रित करने हेतु लिखिए, हो जाएगा। किस तरह से लिखा जाता है समृद्ध, देखो आप। नंबर एक, नाम सौम्य कुमार, पिता का नाम ओजस्व कुमार, माता का नाम सुगंधा, जन्म तिथि 6 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे, वर्तमान पता तीन गांधीनगर, मोबाइल नंबर यहाँ पर हो ही जाएगा, ईमेल फ्रॉम, ये बिल्कुल हो जाएगा समृद्ध में। आगे बढ़े अपन, ये हो गया। आ, इसमें वो भी है ईमेल लेखन, तो ईमेल इस तरह से लिखा जाता है, आपको यहाँ से दिखाता हूं मैं, यहाँ से ईमेल का फॉर्मेट है बिल्कुल, और इस तरह से लिखा जाएगा। सी सी बी सी विषय मंत्री जी को आमंत्रित करने हेतु नवेद कि हमारे विद्यालय में पर्यावरण सुरक्षा सप्ताह मनाया जा रहा है। इस अवसर पर विद्यालय की एक टीम सड़क के किनारे पर हरे भरे पेड़ लगा रही है। मैं आपसे निवेदन करता हूं कि आप इस सुअवसर पर पधार कर हमें कृतार्थ, एक शब्द यहाँ पर क्रिया आएगा, और आशा करता हूं कि आप उचित समय पर विद्यालय में पधार कर विद्यार्थियों को उत्साहवर्धन करें। धन्यवाद। बिल्कुल हो जाएगा। बहुत दिए सूर्य। अब क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए आप, यहाँ पर सांस्कृतिक है एक, कि अपने विद्यालय में होने वाले सांस्कृतिक कार्यक्रम के लिए क्या बनाइए, विज्ञापन तैयार करना है अपन को। अब विज्ञापन कैसे तैयार होता है देखो आप, सरस्वती पब्लिक स्कूल विद्यालय प्रांगण में 25 अगस्त को एक सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। इस अवसर पर निम्नलिखित कार्यक्रम यहाँ पर रखे गए हैं। एकल ये हो जाएगा। आगे बढ़े अपन, एक शोक संदेश इस तरह से बिल्कुल साठ शब्दों में इस तरह से बन जाएगा शोक संदेश। आगे बढ़े तो सभी प्यारे बच्चों को ऑल the best, और ऐसी आशा है कि आपको समझ में आया होगा। और आ, आगे भी हम ऐसे ही Sample Paper लेकर के आपके सामने फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।